Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे iran की morality police के बारे में, जिसको समाप्त करने का फैसला iran ने हाल ही में लिया है। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके बैकग्राउंड के बारे में। 13 सितंबर 2022 में iran के कुर्दिस्तान प्रांत की 12 साल की mahsa amini एक लंबा ओवरकोट पहनकर अपने परिवार के साथ तेहरान में घूम रही थी। परिवार जैसे ही शहीद हेगानी एक्सप्रेसवे पर पहुंचता है, morality police आती है और ये पुलिस अमीनी के ड्रेस को अभद्र बताते हुए उसे हिरासत में ले लेती है। पुलिस दावा करती है कि अमीनी ने हिजाब को सही तरीके से नहीं पहना था। इसके बाद अमीनी को वैन से डिटेंशन सेंटर ले जाया जाता है। डिटेंशन सेंटर ले जाते वक्त morality police अमीनी के कपड़े फाड़ देती है, उसे मारती भी है। पुलिस स्टेशन पहुंचने पर भी अमीनी के साथ मारपीट की जाती है। इससे उसे दिखाई देना बंद हो जाता है और कुछ और कुछ देर में ही वह बेहोश होकर गिर जाती है। दो घंटे तक उसे होश नहीं आने पर पुलिस उसे हॉस्पिटल ले जाती है। वो दो दिन कोमा में रहती है और 16 सितंबर 2022 को iran की morality police की बर्बरता का सामना करते हुए शाम तक उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद वहां पर विरोध प्रदर्शन शुरू होते हैं। अमीनी की मौत के बाद कुर्दिस्तान से लेकर तेहरान तक में morality police के विरोध में प्रदर्शन भड़क गए। अमीनी के जनाजे में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए। जनाजे में शामिल महिलाओं ने विरोध में अपने हिजाब उतार दिए। हिजाब के खिलाफ प्रोटेस्ट के दौरान कई महिलाओं ने अपने बाल तक काट दिए। लगभग तीन महीने के विरोध के बाद iran सरकार ने morality police को खत्म करने का फैसला लिया है। अब हम बात करेंगे कि morality police काम कैसे करती थी। iran की morality police को गश्त ए इरशाद नाम से जाना जाता है। ये इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड से जुड़े पैरामिलिट्री फोर्स बासिज के साथ मिलकर काम करता है। इसका काम iran के इस्लामी कानूनों और पहनावे के नियमों को सख्ती से लागू करना है। morality police यह सुनिश्चित करती है कि महिलाएं सही तरीके से हिजाब पहन रही हैं या नहीं। ऐसा नहीं करने पर morality police उन पर जुर्माना लगा सकती है या उन्हें गिरफ्तार कर सकती है। यदि किसी महिला ने टाइट कपड़े पहने हैं, बॉडी बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है, आस्तीन चढ़ी हुई है या जींस फटी हुई है, तो ऐसा होने पर morality police आपको गिरफ्तार कर सकती है और डिटेंशन सेंटर ले जाकर वहां पर आपको रख सकती है।
हिरासत में ली गई महिलाओं को कई बार एजुकेशन एंड एडवांस सेंटर ले जाया जाता है। यहाँ उन्हें हिजाब और इस्लामी मूल्यों पर लेक्चर दिया जाता है। घर से कोई सही ड्रेस लेकर आता है तभी उन्हें छोड़ा जाता है। morality police का मेन फोकस महिलाओं का ड्रेस होता है। किस तरह के कपड़े पहने जा सकते हैं और किस तरह के नहीं, इसे लेकर कोई खास गाइडलाइन नहीं है। इस वजह से morality police के अधिकारी खुद तय करते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। morality police लोगों की निजी जिंदगी में दखलंदाजी की तरह है। जिस तरह mahsa amini ने हिजाब पहना हुआ था लेकिन ढीला होने की वजह से उसके कुछ बाल दिखाई दे रहे थे, सिर्फ इतने भर के लिए उसके साथ इस तरह की क्रूरता की गई। इससे iran की महिलाएं काफी गुस्से में थी। यह किसी के साथ भी हो सकता है क्योंकि ज्यादातर महिलाएं हिजाब को ढीला ही पहनती हैं, यानी उनके बाल भी दिखते हैं। इसी वजह से iran में महिलाएं लगातार प्रोटेस्ट कर रही थी। अब हम बात करेंगे कि morality police का इतिहास क्या है, इसे कब बनाया गया। नब्बे के दशक में iran इराक युद्ध के बाद तक morality police कोई अलग फोर्स नहीं थी। हालांकि iran में इस्लामी क्रांति की शुरुआत से ही सार्वजनिक स्थानों पर ड्रेस की वजह से महिलाओं का उत्पीड़न होने लगा था। वहीं 1979 की क्रांति के बाद से महिलाओं के लिए सिर ढकना अनिवार्य कर दिया गया। इससे पहले शाह पहलवी के शासन में महिलाओं के कपड़ों के मामले में iran काफी आजाद ख्याल था। साल 2000 के मध्य में महमूद अहमदीनेजाद के राष्ट्रपति बनने के बाद इन नियमों को और सख्ती से लागू किया जाने लगा। साल 2006 में अहमदीनेजाद के वक्त ही morality police यानी गश्त ए इरशाद नाम की यूनिट बनाई गई। 2013 में उदारवादी नेता हसन रूहानी के राष्ट्रपति बनने के बाद ड्रेस कोड के नियम काफी बदल गए। उनके शासनकाल के दौरान ढीले रंगीन हेडस्कार्फ के साथ टाइट जींस में महिलाओं को देखना आम हो गया। अगस्त 2021 में कट्टरपंथी इब्राहिम रईसी iran के राष्ट्रपति बनते हैं और अहमदीनेजाद के रास्ते पर चलने लगते हैं। रईसी morality police की संख्या को और बढ़ाने का फैसला करते हैं। इस साल जुलाई में रईसी ने सभी इंस्टीट्यूट में हेडस्कार्फ कानून लागू करने का आदेश दिया था, लेकिन इसके बावजूद महिलाएं बेपरवाह ढंग से हेडस्कार्फ और टाइट जींस पहनना जारी रख रही थी। इसके बाद रईसी morality police को ऐसी महिलाओं के खिलाफ कार्रवाई करने को कहते हैं। इसी के चलते सितंबर में mahsa amini के सिर का सिर्फ थोड़ा सा बाल दिखने की वजह से उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है और हिरासत में उसकी मौत हो जाती है। iran की मोरालिटी पुलिस गश्त ए इरशाद को अमेरिका ने 23 सितंबर को ही ब्लैकलिस्टेड कर दिया। अमेरिकी ट्रेजरी विभाग ने उस वक्त कहा था कि morality police mahsa amini की मौत के लिए जिम्मेदार है।
iran जैसे देश में महिलाओं का विरोध प्रदर्शन कैसे चला, इस पे बात करना भी ज़रूरी है कि morality police का विरोध कैसे किया गया। iran की महिलाएं हमेशा कानून तोड़कर ही morality police का विरोध नहीं करती थी, बल्कि कई महिलाएं अपने हर रोज़ की ज़िंदगी में भी नए तरीकों के ज़रिए विरोध जताती थी। ये महिलाएं कभी हिजाब को ढीला पहनती थी तो कभी शरीर में फिट होने वाले ड्रेस पहनती थी। कई बार गहरा लाल रंग का लिपस्टिक लगाकर भी अपना गुस्सा जाहिर करती थी। हालांकि विरोध का ये तरीका जोखिम से भरा होता है। 2017 की बात है, ईरानी महिला मासीह अलाइनजाद ने व्हाइट वेडनेसडे नाम से एक आंदोलन की शुरुआत की थी। इसके जरिए महिलाओं ने अपने हेडस्कार्फ को हटाकर सफ़ेद दुपट्टा दिखाकर विरोध जताया था। इसके बाद ही iran सरकार ने इस महिला को देश से बाहर निकाल दिया था। इसी साल जुलाई में, यानी कि 2022 जुलाई में एक बार फिर से महिलाओं ने हिजाब भी हिजाब नाम से एक आंदोलन की शुरुआत की। गर्शत नाम के एक मोबाइल ऐप के जरिए इस आंदोलन को आगे बढ़ाया गया था। इस ऐप से आंदोलन में हिस्सा ले रही महिलाएं पुलिस की हर गतिविधियों से अपडेट रहती थी। iran के मानवाधिकार कार्यकर्ता हदी घियामी के अनुसार हिजाब के खिलाफ ये आंदोलन सिर्फ सांकेतिक है। iran के युवा अब भी सभी संस्थाओं और कानूनों से आज़ादी चाहते हैं। इसकी वजह ये बताई जा रही है कि वे इस व्यवस्था में अपना भविष्य नहीं देख पा रहे हैं। ऐसे में बदलाव सिर्फ morality police को ख़त्म करके नहीं आ सकता। विरोध प्रदर्शन के भड़कने का सबसे मुख्य कारण ये था कि पुलिस जो कह रही थी वही mahsa amini के परिवार वाले नहीं मान रहे थे और उनका कहना कुछ अलग था। जब 16 सितंबर को पुलिस की हिरासत में iran के कुर्दिस्तान में mahsa amini की मौत होती है तो उस पर तेहरान की morality police का कहना था कि सार्वजनिक जगहों पर बाल ढकने, ढीले कपड़े पहनने के नियम को सख्ती से लागू करने के सिलसिले में महसा को हिरासत में लिया गया था। ईरानी अधिकारियों का दावा था कि अमीनी को कस्टडी में लिए जाने के बाद अचानक हार्ट फेल होने की वजह से उसकी मौत हो गई। लेकिन दूसरी तरफ अमीनी के पिता अमजद ने ईरानी अधिकारियों पर झूठ बोलने का आरोप लगाया था। उनका कहना था कि अमीना का 17 साल का भाई आराश मौके पर उसके साथ था जब अमीनी को पुलिस ने हिरासत में लिया। आराश ने बताया कि पुलिस ने महसा को पीटा, उसके कपड़े फाड़े और अमीनी को नहीं ले जाने की गुजारिश भी उसने की थी, लेकिन उसे नहीं माना गया। उन्होंने सिक्योरिटी अफसर से बॉडी कैम का फुटेज दिखाने की मांग की थी, लेकिन उन्होंने कहा कि बैटरी खत्म हो गई है, नहीं दिखाया जा सकता।
ईरानी अधिकारियों का कहना है कि गिरफ्तारी के समय अमीनी ने अभद्र कपड़े पहने थे। वहीं अमजद ने कहा था कि गिरफ्तारी के वक्त अमीनी ने ओवरकोट पहना था। अमीनी के पिता के मुताबिक उसकी ऑटोप्सी से जुड़ी कोई भी जानकारी परिवार को नहीं दी गई। अमजद ने अपनी बेटी के शव तब देखा जब उसे दफनाने के लिए पूरी तरह से ढक दिया गया था। इसमें भी उसके सिर्फ पांव दिखाई दे रहे थे जिन पर चोटों के निशान थे। हालांकि ये एक सकारात्मक सूचना है कि iran में इस तरह की व्यवस्था को ख़त्म करने की बात की गई है, लेकिन यहाँ हमें ये भी देखना ज़रूरी है कि क्या इस तरह की व्यवस्था सिर्फ iran में ही है। तो iran morality police वाला इकलौता देश नहीं है। सऊदी अरब में भी मुतबा नाम की morality police है। यहाँ भी सेम सेक्स में संबंध बनाने, शराब पीने पर मुतबा लोगों को पकड़कर सज़ा देने का काम करती है। हालांकि 2016 के बाद सऊदी अरब सरकार ने मुतबा पुलिस के अधिकार कम कर दिए, साथ ही महिलाओं पर लगाए जाने वाले पाबंदियों में छूट दी। सूडान के तानाशाह उमर अल बशीर ने भी एक morality police बनाई थी। उन्होंने इस पुलिस दस्ते को दो तरह के काम दिए थे। पहला, महिलाओं की सभी तरह की गतिविधियों पर नज़र बनाए रखने और दूसरा, पुरुषों के साथ महिलाओं के ज़्यादा घूमने मिलने पर उन्हें पकड़कर कानून के अनुसार सज़ा देने के लिए कहा गया था। इतना ही नहीं, मलेशिया में भी धार्मिक अधिकारी रमज़ान उपवास के दौरान कानून और मर्यादा तोड़ने वालों के खिलाफ शरिया कोर्ट में केस चलाते हैं। कोर्ट के आदेश के आधार पर शरिया नियमों को नहीं मानने वालों को सज़ा दी जाती है। इसके साथ ही ये कहा जा सकता है कि iran में महिलाओं का प्रोटेस्ट कामयाब रहा। तो आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.